अगर आपके या आपके बच्चों के सर में जुएं हो गए हैं या आपके परिवार में किसी को जुएं हो गए हैं और जाने का नाम नहीं ले रहे तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। Hello everyone, welcome back to my channel BEAUTY KA DOSE। दोस्तों, जुएं एक ऐसी समस्या है, चाहे कुछ भी ट्राई कर लो, जाने का नाम नहीं ले रहे हैं जुएं आपके सर से, तो ये दो जबरदस्त रेमेडी मैं आपको बताऊंगी, इस्तेमाल करके जरूर देखें। तो फटाफट से बताती हूँ आपको मैं पहली रेमेडी जिसमें इस्तेमाल करने वाले हैं हम कपूर का। कपूर का तेल नेचुरली गुणों से भरपूर होता है, ये एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल होता है। इसमें मौजूद तीखी गंध से जू मारने में बहुत सहायता होती है, साथ ही साथ ये hair growth के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पर सिंपली हमने एक कपूर की गोली ली है और उसको हम क्रश कर लेंगे अच्छे तरीके से। कपूर का तेल अगर आप अपनी स्कैल्प में लगाते हो ना, तो ये स्कैल्प डिटॉक्सीफायर का काम करता है, जिससे आपके बाल रेशमी मुलायम बनते हैं, ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होता है, बालों की ग्रोथ अच्छे से होती है। तो यहाँ पर ये अच्छे से क्रश हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे नीम। नीम का तेल गुणों का भंडार होता है, ये एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल होता है। इस, इस ऑयल से आप किसी भी तरीके का स्कैल्प इन्फेक्शन दूर कर सकते हैं। तो यहाँ पर नीम का तेल मैं कपूर में ऐड कर दूंगी और अच्छे तरीके से इनको मैं मिक्स कर दूंगी। इस रेमेडी का इस्तेमाल बच्चे, बड़े, बूढ़े सब कर सकते हैं, फीमेल हो या मेल, सब इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, आप मेरी वीडियो कहाँ-कहाँ से देख रहे हो कमेंट में लिखना जरूर बताना, ताकि मुझे भी पता चले मेरी वीडियो कहाँ-कहाँ से देखी जा रही है। तो दोस्तों, इसको अप्लाई कैसे करना है, सिंपली कॉटन से या हाथ के पोरों से ही आप इसको अपने जड़ों में इस तेल को लगा लें और इससे मसाज कर लें अच्छे तरीके से। ऐसे ही छोड़ दें एक से दो घंटे, उसके बाद आप शैम्पू कर लीजिए। अच्छा, जुओं से निजात पाने का एक दूसरा तरीका भी बेहद खास है, वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। एक जू कम से कम 220 अंडे देती है, जिससे कि जाने कितने जुएं उत्पन्न हो जाते हैं। इसलिए अगर आपके बच्चों के भी जुएं हो रहे हैं तो जल्द से जल्द ये रेमेडी आजमा के देखिए, इससे आपको बहुत जल्द फायदा मिल जाएगा। एक से दो बार में ही आपको इससे फायदा आ जाएगा। अच्छा, दूसरी रेमेडी ये है, इसमें आपको लेना है लहसुन। लहसुन में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं। लहसुन आपकी स्कैल्प में जो भी गंदगी या जिस भी तरीके का इन्फेक्शन होता है उसको दूर करता है और जुएं भगाने में भी बेहद सहायक होता है। इसकी गंध ऐसी होती है जिससे जुएं भाग जाएंगे। तो आपको लेना क्या है, सिंपली लहसुन लेना है, उसको छील के आपको ग्राइंडर में डाल देना है और थोड़ा सा उसमें आपको लेमन ऐड करना है। लेमन में बहुत अच्छे गुण होते हैं। लेमन आपके ब्लड सर्कुलेशन के लिए बहुत ज़्यादा सहायक है, साथ ही साथ डैंड्रफ वगैरह की समस्या को भी ये दूर करता है। तो यहाँ पर लेमन इसमें हम निचोड़ देंगे और इसे अच्छे तरीके से ग्राइंड कर देंगे। ग्राइंड करने के बाद इस पेस्ट में से छान के जूस को अलग निकाल लेंगे। अब इस जूस को आपको कॉटन की सहायता से बालों की जड़ों में बहुत अच्छे तरीके से लगाना है, ताकि ये बालों की जड़ों में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। और उसके बाद दो घंटे रखने के बाद आपको सिंपली शैम्पू कर लेना है। शैम्पू करने के बाद जब आपके बाल हल्के से ड्राई हो जाएं तो उसके बाद आप कंघी से काटिए, जितने भी जुएं होंगे सब एक बार में ही भाग जाएंगे। और अगर ज्यादा जुएं हैं तो एक से दो बार भी आपको लगाना पड़ सकता है ये, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट बिल्कुल ऐसा इलाज है कि आपके जुओं से आपको निजात मिल जाएगी।
तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि और भी लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो उम्मीद करते हैं ये दोनों और रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा खास साबित होंगी और आपको फ़ायदा भी पहुंचाएंगी। ऐसी और जानकारी के लिए जुड़े रहें BEAUTY KA DOSE के साथ।